हाई गाईज देखिए जो ग्लाब मैं दिखा रही है इसके बारे में बताने का मेरे पास कोई सब्द नहीं है कोई फाशा नहीं है इतने संदर है इतने संदर है कि एक एक प्रांस में देखिए पुंद्रस ला करके फूल खिलिया है पूरा भड़ गया पत्ते दिखाई नहीं दे रहा है इतना सारे फूल खिलिया लेकिन इसको जो क्यार है बहर तीजी है मैं इसको लगाए 10-11 मांथ लेकिन लगाते हैं एक मैने बाद से फूल खिल रहा है इतने संदर फूल इसको मैं ग्राउंड में लगाया बहुत संदर क्या बाता हूँ इसके परी में सच में देखके मन खुशी से भर रहा है इसको मैं ऑर्गानीक ट्रेटमेंट करती हूँ जैसे की बॉंडास्ट मस्टार केक्ग नीम फुली यह सब भी टाइम टू टाइम देटे रहती हूँ और फंगी साइट 20 में स्प्रे कर देती हूँ कोई भी फांगी साइट और गानी हो सकता है केमिकल हो सकता है कुछ भी हो सकता है कि एक छोटे से पेड में इतनी फूल खिलिया है कि मेरा फार्म हाउस का गर्डेन है पास में और भी वहुत सारे गुलाव है इसको वाटरिंग का देन देना पड़ता है टाइम टू टाइम वाटरिंग करना पड़ता है इसको कालर है जो वह भी सच में असली में और ज़्याज़ सुन्दर है जो कि इसमें दिक्रे उससे भी बहुत काफी अट्रेक्टिव है ग्राउड में है इसलिए हम विक ली टू टाइम साफिसेंट वाटरिंग कर देते हैं इससे अच्छा से ग्रो कर रहा है इसके बाजू में ही है और एक कलर लगबग सेम कलर है लेकिन इसको पेटल्स थोड़ा ज्यादा है इसको भी सेम परसेज है इसको भी सेम क्यार है करती हूं में इसके बाजू में है और एक यालो औरेंज मिक्स है यह भी बहुत काफी सुन्दर देखने में क्यार पासेज सेम है और यह जो है यह तो कुईन है गुलाब की रोजस की कुईन है सच में इसके बारे में तो कुछ कहना ही नहीं यह तो कुईन है अगर अच्छा लागे तो लाइक श्या साउस्क्राइब कीजिएगा ऐसे वीडियो पाने के लिए फ्रेंड्स तब तक के लिए अच्छा से रहे खुशी से रहा है मजा कीजिए बाबाई फी मिलेंगे जर अच्छा साउस्क्राइब कीजिएग।